Hi everyone, चले सुरू करते हैं आज की आपनी class आज की class में दोस्तों हम square निकालने के एक बेतरी इन टिक सिखेंगे चले सुरू करते हैं square का मतलब क्या होता goodbye square मतलब किसी number में double omega का multiply कर दो जैसे 15 का square अगर निकालना हुआ तो 15 into 15 और इसका multiply करेंगे then answer आएगा लेकिन हमको ऐसे नहीं करना है दोस्तों, इसकी ट्रिक सीखते हैं, कैसे बिदिन टू या त्री सिकंड में स्कॉयर निकाल सकते हैं, चलिए देखते हैं दोस्तों, से माल लिजिए सपोज 15 का स्कॉयर निकालना हुआ, या पचीस का स्कॉयर निकालना हुआ, या तो 35 का स्कॉय निकालना हुआ उसके इंड में अगर five है तो उस number का square कैय स्टय निकालेंगे देखिये का दोस्तो समझेगा सबसे पहले जिस number में end में one unit place पर five होगा उसका square निकालने के लिए सबसे पहले तो 25 आएगा 25 आना ही है. फिद देन उसके बाद five के अलावा ऑलावा जो नंबर बचया, जैसे नंबर कॉनसे बचया, अऍचे और को यह सह बचया? का उसके आगे वाले नंबर से multiply करना है, तो नं सके आगे वाले नंबर कोईनमबर, क्या होगा अटू तो बॉन मका two से ये याद रखना है, इसके बाद 5 के अलावा जो नमबर बचा, बचा कौन सा नमबर? दो बचा, दो का उसके आगे वाले नमबर से, दो का आगे वाले नमबर क्या है दोस्तो? तो दो का गुड़ा तेन से के, तो तेन दूनी कित्ता हो गया दोस्तो? छे, इस इतरह 35 का हम निकालते हैं दोस्तो, आजगा तो अब आपको यह चीज़ क्लियर हो गई होगी 25 तो आना ही है 25 के अलावा आप कौन से नमबर बचा दोस्तो 3 बचा 3 का उसके आगे वाले नमबर से गुड़ा कर लो तो 3 और 4 का गुड़ा करेंगे 4 ते कितना हो जागा दोस्तो 12 इसी तरह 45 का निकालना हो गया दोस्तो तो 25 आएगा 4 का गुड़ा उसके आगे वाले नमबर से करेंगे 4 का गुड़ा किसे करना है आगे वाले नमबर क्या है 5 तो 4 का गुड़ा 5 से करेंगे तो 5 तो कितना हो जागा दोस्तो 20 इसी तरह माले जी आपको पचपन का निकालना हुआ और 65 का निकालना हुआ 55 का निकालना हुआ 85 का निकालना हुआ और 55 का निकालना हुआ दोस्तो 55 का निकालना है तो क्या करेंगे 25 तो अपना आना ही है इसके बाद क्या करेंगे दोस्तो इस 5 को छोड़ेंगे नेश्ट पांच जो बचा उसके आगे वाले नंबर से गुड़ा करेंगे पांच का आगे वाले नंबर क्या है छे है छे से गुड़ा करेंगे छा पंचे कित्ता हो गया दोस्तो तीस इसी तरह दोस्तो पचीस तो आना ही है 65 में 25 तो आना ही आए अब 6 का गुणा किस से करना है 7 से उसके आगे वाले नमबर से तो 6 सत्य कित्ता हो गया दोस्तों 42, 42 हो जाएगा 42, 25 इस दिए तरह 50 का निकालना होगा तो 25 तो आना है दोस्तों इसके वाज 6, 7 का गुणा 8 से करेंगे 8 चंग 48 हो जाएगा तो 48, 25 हा जाएगा इसी तरह अपने 85 क estaban लाया 50 का तो 20 तो यहाईगा दोस्तो 8 का गुणा उसके आगे वाले नंबर से 9 का गुणा उसके आगे वाले नंबर के आए 9 से करते है तो 8 नमा कित्ता हो गया दोस्तो बातार तो 25 तो पंचानने का दोस्तों निकालना हुआ तो क्या हो जाएगा पचीश तो अपना आना ही है इसके बाद 9 के आगे वाला नंबर क्या है दोस्तों 10 10 का 9 में मुल्टिप्लाई करेंगे तो कितना आजाएगा 9 टेंजर 19 इस तरह आप जिसके एकाई के एंक में 5 दिखेगा उसका स्कायर बीना पेंच चलाए क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं दोस्तों विदिन 2 या 3 सेकंड में बस कुछ नहीं करना है जैसे 15 का आपको निकालना है इक आएक में 5 आपको दिखा तो 25 तो आना है फिर जो नंबर बचा है एक बचा उसके आगे वाले नंबर से गुड़ा कर द इसी तरह आपना 35 का आगा निकालना हो तो 25 तो आएगा तीन का गुड़ा उसके आगे वाले नंबर से तीन और चार का गुड़ा किये तो किता है दोस्तों 12 इसी तरह आपने को 45 का आगा निकालना हो तो 25 तो आएगा दोस्तों 4 का गुड़ा उसके आगे वाले नंबर से 4 क इसी तरह आपने को 55 का अगर निकालना हुआ दोस्तो तो 25 तो आपको आना ही है फिर 5 का गुणा उसके आगे वाले नमबर से 5 का किता हो गया दोस्तो 30 इसी तरह आपको 65 का अगर निकालना हो तो 25 तो आएगा और 6 का गुणा उसके आगे वाले नमबर से 6 सते किता हो जाएगा दोस्तो 42 इसी तरह 75 का उगान करना है तो 25 तो आप लिखेंगे हर एक केस में आपको 25 लिखना है जिसके इंड में 5 दिखेगा और 7 का गुड़ा इसके आगे वाले नमबर से 7 चंग किता होगे दोस्तो साथ का गुड़ा आट से करेंगे तो 8 चंग 48 हो जाएगा दोस्तो इसी तरह आपको किते का निकालना है 85 का मान लीजिए तो 25 तो अपना एजिट्टी हो आएगा अब 8 का गुड़ा 9 से करेंगे तो किता आजाएगा 72 आजाएगा दोस्तो मतलब लिखने में टाइम लगेगा बट साल करने में टाइम ने लगेगा इससे पहले ही आपका मान कल्कुलेट कर देगा दोस्तो इसी तरह आपको 45 पंचानने का निकालना तो 25 तो आएगा और 9 को गुड़ा 10 से करेंगे तो 10 नहीं किता हो जागा 90 आजा करता हूं दोस्तो यह चीज़ आपको एकदम क्लियार हो गई होगी आज चलिए